सोशल मीडिया में सबको प्रेरित करने वाली तुनिषा चली गई, जो अपने जुनून से प्रेरित होते हैं वह कभी रुकते नहीं। इस पोस्ट को देखकर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था कि सोशल मीडिया पर इस तरह का प्रेरक पोस्ट साझा करने वाली टीवी की जानी मानी अभिनेत्री कुछ ही घंटों में अपनी जान ले लेगी। उनके इस तरह अपनी जिंदगी को खत्म करने को लेकर इंडस्ट्री ही नहीं बल्कि तुनिषा शर्मा के तमाम फैंस भी गहरे सदमे में हैं। ब्रेकअप के कारण डिप्रेशन में थी। चंद्रकांत जाधव एसीपी मुंबई पुलिस के मुताबिक तुनिषा डिप्रेशन में थी। तुनिषा की आत्महत्या के बाद उनकी मां ने एक्टर शीजान खान पर आरोप लगाया कि उन्होंने सुसाइड के लिए उकसाया था। पुलिस ने उनके खिलाफ आईपीसी की धारा 306 के तहत FIR दर्ज की। उसके बाद शीजान खान को पुलिस ने अरेस्ट भी किया। तुनिषा शर्मा सुसाइड केस में जो FIR हुई उसमें पुलिस ने खुलासा किया है कि एक्ट्रेस अपने को एक्टर शीजान के साथ रिलेशनशिप में थी। 15 दिनों पहले शीजान है उससे ब्रेकअप कर लिया था, जिस वजह से वह डिप्रेशन में रहने लगी थी। पुलिस के मुताबिक इसी कारण उन्होंने ये कदम उठाया था। मैं ये रिश्ता क्या कहलाता है और ससुराल सिमर का फेम टीवी अभिनेत्री वैशाली ठक्कर ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। 14 जून 2020 को जब सुशांत अपने मुंबई स्थित फ्लैट में मृत मिले तो इसे पुलिस ने सुसाइड करार दिया और कहा कि वह डिप्रेशन में थे। 2016 में मशहूर टीवी एक्ट्रेस प्रत्यूषा बनर्जी की खुदकुशी ने हर किसी को सकते में डाल दिया था। लोकप्रिय टीवी कलाकार कुशल पंजाबी ने 26 दिसंबर 2019 को देर रात मुंबई में अपने घर पर फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। सुसाइड नोट उन्होंने में किसी को मौत का जिम्मेदार न ठहराए जाने की बात कही गई थी। क्राइम पेट्रोल फेम अभिनेता प्रक्ष मेहता ने भी दुनिया से अलविदा लेने के लिए फांसी को अपना रास्ता चुना था। मई 2020 में एक्टर मनमीत ग्रेवाल की आत्महत्या के पीछे उनकी आर्थिक तंगी का कारण सामने आया था। धारावाहिक दिल तो टीएमपी है जी फेम एक्ट्रेस सेजल शर्मा ने जनवरी 2020 को शुक्रवार को मुंबई स्थित अपने घर पर फांसी लगाकर अपने प्राण ले लिए थे। सुसाइड नोट में उन्होंने निजी कारणों को अपनी आत्महत्या की वजह बताया था। टेलीविजन अभिनेता समीर शर्मा का शव भी पंखे से लटका मिला था। उनकी आत्महत्या के पीछे उनकी बीमारी और आर्थिक वजह सामने आई थी। इंडस्ट्री में मातम, जताया शोक। तुनिषा की मौत पर हर कोई शॉक्ड है। अली बाबा में उनके साथ काम कर चुके टीवी एक्टर विनीत रैना ने भी तुनिषा के निधन पर शोक जाहिर किया है। अपनी पोस्ट में अदाकार ने लिखा कि ये फोटो मैंने क्लिक की थी, मुझे नहीं पता था कि ये आखिरी होगी, ये ठीक नहीं किया, भगवान तुम्हारी आत्मा को शांति दे। एक्टर करण कुंद्रा ने ट्वीट कर लिखा, ये शॉकिंग और दुखी करने वाला है। अदाकार अली मर्चेंट ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर इस न्यूज को शेयर करते हुए लिखा कि इस दुख की घड़ी में तुनिषा के परिवार को दुख सहने की शक्ति मिले। टीवी एक्ट्रेस मनमीत कौर ने लिखा कि तुनिषा का इस तरह जाना विश्वास नहीं होता। निर्देशक अभिषेक कपूर ने युवा अभिनेत्री की मौत पर ट्वीट कर कहा, तुनिषा शर्मा के निधन से स्तब्ध और बहुत दुखी हूँ। मैंने फितूर में उनके साथ तब काम किया जब वह तेरह साल की थी। प्रतिभावान और अनुशासित अभिनेत्री, ऐसा व्यक्ति जिसका भविष्य उज्जवल था और जिसके पास कलाकार के तौर पर देने के लिए काफ़ी कुछ था, ये दिल तोड़ने वाला है। फिल्मकार और कास्टिंग निर्देशक मुकेश छाबड़ा ने भी अभिनेत्री की मौत पर ट्वीट किया, सच में इस पर विश्वास नहीं कर सकता। ईश्वर तुनिषा शर्मा की आत्मा को शांति दें। इन प्रोजेक्ट्स में किया था काम। अपने एक्टिंग करियर का आगाज तुनिषा शर्मा ने हिस्टोरिकल शो भारत का वीर पुत्र महाराणा प्रताप से किया था। इसके बाद एक्ट्रेस चक्रवर्ती अशोक सम्राट, गब्बर पूछवाला, शेर पंजाब महाराजा रंजीत सिंह, इंटरनेट वाला लव और इश्क सुभान अल्लाह जैसे कई शोज में नजर आई थी।
अपने एक्टिंग करियर में तुनिषा ने फितूर, बार बार देखो, कहानी दो, दुर्गा रानी सिंह और दबंग तीन जैसी फिल्मों में अपनी एक्टिंग का जलवा दिखाया था। फितूर और बार बार देखो में तुनिषा ने यंग कैटरीना कैफ का किरदार निभाया था। इसके अलावा उन्होंने सलमान खान और सोनाक्षी सिन्हा की फिल्म दबंग तीन में भी कैमियो किया था। W W W Delhi N B T I in dot Khan at Times Group dot com को ई विश्वास नहीं कर पा रहा है कि आने वाले दस दिनों में जो तुनिषा बीस से इक्कीस साल की होने वाली थी, वो इस तरह दुनिया को अलविदा कह देगी। तुनिषा टीवी शो अली बाबा दास्तान ए काबुल की शूटिंग कर रही थी। इसी दौरान दोपहर तीन बजे तुनिषा ड्रेसिंग रूम में गई और फांसी लगा ली। जब काफ़ी देर तक वह रूम से बाहर नहीं आई तो वहां मौजूद लोगों ने दरवाज़ा तोड़कर खोला तो सभी स्तब्ध रह गए। तुनिषा फांसी के फंदे से झूल रही हैं। वहां मौजूद लोगों ने उन्हें नीचे उतारा और स्थानीय पुलिस को सूचना दी। इस बीच स्टूडियो में मौजूद लोग उन्हें तुरंत वसई के एक निजी अस्पताल में ले गए, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पुराने पोस्ट हो रहे हैं वायरल। अब जबकि अभिनेत्री नहीं रही तो उनके इंस्टाग्राम पोस्ट काफ़ी वायरल हो रहे हैं। मौत को गले लगाने से कुछ घंटों पहले की गई पोस्ट पर कमेंट्स की बाढ़ सी आ गई है। तुनिषा का एक हुए पोस्ट बहुत वायरल हुआ है, जिसमें उन्होंने अपने पिता के लिए एक भावनात्मक पोस्ट लिखी थी। इस थ्रोबैक पोस्ट में उन्होंने लिखा, आपके बिना जीवन अधूरा है, लेकिन आपकी यादें इसे पूरा करती हैं। कितने ही लंबे लंबे पैराग्राफ लिख लूं, लेकिन आपके लिए मेरे प्यार को बयां नहीं किया जा सकता। मैं आपसे प्यार करती हूं और हमेशा करती रहूंगी। आप हमें छोड़कर चले गए, लेकिन आपकी यादें अभी भी मुझे मुस्कुराने के लिए हैं। अक्सर अपने पिता के लिए इमोशनल पोस्ट शेयर किया करती थी। इसके अलावा उनका एक और पोस्ट बहुत चर्चित हो रहा है। इंटरनेशनल मेंस डे पर तुनिषा ने अपने को स्टार शीजान खान के लिए लिखा, उस आदमी को इंटरनेशनल मेंस डे की शुभकामनाएं जो मुझे इस तरह ऊपर उठाता है। मेरी जिंदगी में सबसे मेहनती, भावुक, बेतहाशा उत्साही और सबसे खूबसूरत आदमी। आप नहीं जानते कि आप क्या हैं और यह मेरे लिए सबसे खूबसूरत हिस्सा है। शीजान, एक व्यक्ति अपनी फैमिली और समाज के लिए जो योगदान और बलिदान देता है, उसे पहचानने और उसका सम्मान करने का समय आ गया है। सभी शानदार आदमियों को इंटरनेशनल मेंस डे की शुभकामनाएं। ये भी कर चुके हैं खुदकुशी। तुनिषा टीवी जगत की पहली कलाकार नहीं है जिन्होंने अपने लिए मौत चुनी। उनसे पहले हाल ही।